इसे देखा जाए तो टेक्निकली यह कोश्चन में थोड़ा सा इरर है कलती है कलती क्या है यहां प्योर वाटर का मॉललीटी कहा जा रहा है और मॉललीटी हम लोग किसका निकालते हैं सॉलूशन का है सॉलूशन किसे कहते हैं होमोजीनियस मिक्षर को अब मिक्षर कभी अकेले तो हो नहीं सकता है मिक्षर कहने का मतलब कम से कम कितने कंपोनेंट हो दो कंपोनेंट हो लेकिन यहां कहा जा रहा है कि आपको प्योर वाटर का निकालना है और कॉमड़िव एक्जामनेशन में लगर को अब मार है तो वाटर ही सॉल्यूट होगा और वाटर ही तॉल विठ्ट हों कोई एमउंट नहीं दिया हूआ है इसके मासको हम लोग मालन लेते हैं मास आप एकसी माल सकते हैं हंड़र सकते हैं थाउज़न कुछ बज़ाइब यहां पर हम लोग वाटर के मास को x माल लेते हैं इसका मुलर मास पता है आपको कितना होता है 18 ग्राम पर मूल तो अब यहां से इसका मूल निकाल लेते हैं मूल इस इकल टू मास बाई मूलर मास यहीं सॉल्वेंट के रूप में भी काम कर रहा है तो यहां पर मास ऑफ सॉल्वेंट तो चुकि सॉल्यूट का एक्स माने तो सॉल्वेंट भी कितना हो जाएगा एक्स ग्राम अब मूललिटी निकालो मूललिटी का फार्मूला पहले लिख लो मूल ऑफ सॉल्यूट इवाइड़ भाई मास ऑफ सॉल्वेंट मास ऑफ सॉल्वेंट और अगर यह ग्राम में है तो किससे मंटिप्लाई कर देंगा हाउजेंट से अब वैलू पुट करते हैं मूल ऑफ सॉल्यूट कितना आया है एक्स बाई 18 मास ऑफ सॉल्वेंट कितना है एक्स इन्टू थाउजेंट देखो तो यह 18 नीचे चलाएगा यानि अगले स्टेप में हो जाएगा एक्स इन्टू थाउजेंट दिवाइड बाई 18 इन्टू एक्स यह एक्स और एक्स कैंसिल हो गया बचा क्या थाउजेंट दिवाइड बाई 18 और यह वैलू आएगा 55.555 इसको हम लोग लिख देंगे 55.56 अगर आप हंडेड मानोगे इसके मास को हंडेड यह मास भी कितना हो जाएगा हंडेड तो उपर में हंडेड नीचे में हंडेड वो दोनों कैंसिल हो जाएगा हाउजिंड मानेंगे तो भी उपर नीचे में कैंसिल हो जाएगा यानि हर हाल में ये वैलू कितना हैगा 55.56 तो ये याद रखिएगा ये प्यूर वाटर का मॉलेलिटी 55.56 होता है कई जगह पर जरूरत भी पड़ेगा इसे नोट कर लो